आज के हमारी लड़ाई जी हाँ हमारी लड़ाई मेरी बहनों, मेरी सख्खियां और हम सब की माए हमें अपनी लड़ाई खुद लड़ने होगी क्योंकि सब कहते अपना भारत बहुत आगे बढ़ गएा है बहुत तरक्य कर ली है लेकिन क्या लोगों की सोचने तरक्य की? जी नहीं, क्योंकि आज भी इतने लोग है जो अपनी बेटियों के पढ़ाई के खिलाफ है तो मुझे इन सब लोगों से एक सवाल है कि फिर वो अपनी डीडी के लिए लेडी डॉक्टर क्यों ढूलते हैं? है कोई जवाब? और इती नमली जुबान के लिए तो हर कोई शिकायद करता है फिर कोई ग्योंगी रख्की से शादी करने के लिए तयारती में होता है कोई जवाब उनके पास? आज भी इतने लोग है जो 21 सार कर टीवी, सोफा, बैग, फ्रिज, पॉशिम मशिन नहीं खरीते आपको पता है क्यों? मैं बताती हूँ क्योंकि वो अपने बेटों के शादिते इंतिजार करते हैं और हम कहते हैं अपना भारत बहुत आगे बढ़ता है एक फेस्बूप के सी-यो जकरबर्ग ने अपने बेटी के पैदा होते हैं अपने निल्याने कपीशल डॉलर दान कर दी और यहां बाप अपने दहेज का पैसा जोगने के लिए तो अपनी गंजी के पहना चोड़ देता है अजीव रिवास है हमारे मुल्क का नियां आदमियों की तराब होती और धूमर और तो की निकलवाते हैं और हम कहते अपना देश बहुत आगे बढ़ते हैं अरे बेहें बेटी को तो छोड़िये लोग तो अपने स्वाज़ के लपनी मा के बूल जाते हैं उनका बटवारा कर लेते हैं अगर मैं मा के बालिदानों पर बात करूँ तो रात हो जाएगी लेकिन दो शब्द जरूर कहूंगी उन बेटों के लिए जिन्हें मा का मतलब नहीं पता किसी रात को सबके खाने के बाद एक दिन रसुलिन अपना खाना खुर ढूंदो मा क्या होती है समझ जाओगे मा तो वो भगवान है जिसे बुखार भी हो जाए और इसके बेटे को पता चले तो पता है क्या करेगी कि बेटा खाना बना रही कि न इसलिए गरम हो अब हमें कुराने रिती रवास को तोड़ कर आवे बढ़ना होगा और ऐसा पर दो जन्ना होगा कि हर मां हर बाँ ये कहे कि मुझे अखनी बेटी पर गर और अग्ले जनन में जो बेटी भी चाहिए और अग्ले जनन में जो बेटी भी चाहिए And I think women are foolish to think that they are equal to men because they are far superior than men and have always been. Thank you